अस्सलामुअलैकुम my to family, आप लोग कैसे हो? और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी बहुत ही ज़बरदस्त एक रेसिपी। तो सबसे पहले मैं शुरू करती हूँ। तो आप लोग देख सकते हो, सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है एक बोल और उस, उसके ऊपर मैंने एक छाननी रख दिया है और उसी के साथ मैंने यहाँ पे दो कप भर के मैंने मैदा यूज़ किया है और मैदे को मैं छान रही हूँ। और उसी के साथ मैं डालूँगी कोकोआ पाउडर, मैंने यहाँ पे हाफ कप भर के डाल दिया है और उसको भी मैं छान रही हूँ। तो सब कुछ मैं छान के यूज़ करूँगी आज की रेसिपी के लिए, तो आप लोग देख सकते हो। और उसी के साथ मैंने यहाँ पे बेकिंग पाउडर डाल दिया है वन टीस्पून, तो मैं हाफ़ टी स्पून यूज़ कर रही हूँ इसलिए दो बार डाल दिया है। और साथ ही साथ मैंने हाफ़ टी स्पून बेकिंग सोडा भी डाल दिया है और सब कुछ अच्छी तरह से मैंने छान लिया है। अभी इसको बहुत अच्छी तरह से मैं मिक्स कर रही हूँ। तो आप लोग देख सकते हो ये जो मिक्सिंग है ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है आज की रेसिपी के लिए। तो मैंने मिक्स करके साइड में रख दिया है और दूसरी साइड में और एक बोल लिया है, इसमें मैंने शुगर डाल दिया है, क्रिस्टल शुगर जो मैं घर से घर में बनाया था उसको मैं एक बार छान रही हूँ। अगर आप लोग आइसिंग शुगर यूज़ कर रहे हो तो छानने की कोई ज़रूरत नहीं है। और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे एक अंडा डाल दिया है और उसको भी मिक्स किया है। और उसी के साथ मैंने यहाँ पे सनफ्लावर ऑयल लिया है, मैंने यहाँ पे टू थर्ड कप मैंने ऑयल लिया है और उस सब कुछ को मैं बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। और ये जो रेसिपी है मैं बहुत ही सिंपल और बहुत ज़्यादा इजी तरीके से आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और साथ ही साथ मैंने डाला है हाफ टी स्पून वनीला एसेंस और हाफ टी स्पून मैंने यहाँ पे चॉकलेट एसेंस डाल दिया है। और दूसरी साइड में मैंने एक कप में गुनगुना पानी लिया है, हाफ कप से थोड़ा सा कम लिया है और उसमें इंस्टेंट कॉफ़ी पाउडर मैंने टू टेबलस्पून मिक्स करके साइड में रख दिया है। अभी सब कुछ रेडी है, तो अभी मिक्सिंग करना का टाइम है। तो यहाँ पे मैंने पहले जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स था उसको मैं उसके इसके साथ मैंने यहाँ पे ऑयल का जो मिक्सचर एक का जो सब कुछ मैंने डाल दिया है और अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ, आप लोग देख सकते हो। और ये जो मिक्सिंग का प्रोसेस है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है आज की रेसिपी के लिए। तो आप लोग देख सकते हो मैं कितनी अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। और उसके बाद मैंने जो कॉफ़ी का मिक्सचर रखा था उसको मैंने थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हूँ, तो एक साथ में नहीं डाला है, आप लोग देख सकते हो मैंने थोड़ा डाला है और मिक्स किया है ताकि कोई लम्प्स ना रह जाए, तो इसका इस बात का ध्यान रखना पड़ता है। और यहाँ पे मैंने सारा यूज़ कर लिया है, तो आप लोग देखिए मैंने पूरा यूज़ किया है। और उसी के साथ मैंने हाफ कप मिल्क भी लिया है और उसको मैंने थोड़ा सा पहले डाला है और उसको भी मैं मिक्स कर रही हूँ। और बाद में मैंने और भी रह गया था जो मैंने डाल दिया है। और पूरा मैंने हाफ कप यूज़ किया है, मिल्क भी लगा है हमारे इस बैटर के लिए। और अभी देखिए बैटर कितना परफेक्ट बना है। तो कुछ इस तरह से बिल्कुल लम्प फ्री बैटर चाहिए हमें। और यहाँ पे मैंने स्क्वायर शेप का एक मोल्ड लिया है, आप कोई सा भी मोल्ड से बना सकते हो। और उसको मैंने अच्छी तरह से बेकिंग पेपर लगा लिया है और साइड में भी मैंने बटर पेपर लगा लिया है और ऑयल ग्रीस करके रख दिया है। और उसके बाद में बहुत अच्छी तरह से फिर से मिक्स कर रही हूँ इसी बैटर को ताकि कोई लम्प्स ना रह जाए। और अभी सारा बैटर मैं मोल्ड पे डाल रही हूँ। और यहाँ पे मैंने स्पैचुला से अच्छी तरह से उसको इस तरह से प्रेस कर रही हूँ ताकि अंदर में कोई सा भी एयर बबल रह जाए तो वो निकल जाए और एकदम फाइन हमें चाहिए इस इसी स्पंज को। तो आप लोग देखिए मैंने यहाँ पे टैप कर लिया है बहुत अच्छी तरह से। और अभी ये ओवन में बेक होने के लिए एक सौ सत्तर डिग्री पर मैंने थर्टी मिनट के लिए रख दिया है। और दूसरी साइड में एक पैन में मैंने चॉकलेट लिया है, हाफ कप लिया है, हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है। और उसी के साथ मैंने one third cup whip cream लिया है और उसको मैंने गर्म करके अच्छी तरह से मेल्ट किया है। तो आप लोग देख सकते हो मैंने इस तरह से चॉकलेट सिरप बनाऊंगी, चॉकलेट सॉरी chocolate ganache में बना रही हूँ। और उसको चॉकलेट मैंने अच्छी तरह से मेल्ट कर लिया है और उसको साइड में रख दिया है ताकि वो अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। और यहाँ सो यहाँ पे हमारा moist chocolate cake बन के रेडी हो गया है। बटर पेपर को मैं निकाल रही हूँ तो देखिए कितना इजीली निकल गया है। और ये जो केक है वो एकदम इजीली निकल गया है और नीचे का जो बटर पेपर है वो रह गया है, तो बहुत आसानी से ये निकला है। और उसको मैं अभी दिखाऊंगी आप लोगों को कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है और बहुत ज़्यादा चॉकलेटी बना है ये। और ऊपर का जो ड्राई पोर्शन है उसको मैं निकाल रही हूँ, कुछ इस तरह से मैं चाकू से मैं निकाल लूँगी ताकि हमें एकदम सॉफ्ट स्पॉन्ज चाहिए। तो ऊपर का पोर्शन मैंने काट लिया है और उसको अभी निकाल लिया है। अभी चाकू से ऊपर से कुछ इस तरह से मैं होल करूँगी और उसके ऊपर मैं शुगर सिरप डालूँगी ताकि जो शुगर सिरप है वो जो केक है वो एब्जॉर्ब कर सके। तो कुछ इस तरह से मैंने शुगर सिरप में डाल रही हूँ ऊपर से। और ये शुगर सिरप डालने से और भी ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। तो आप लोग ज़रूर डालिए इस तरह से। और मैं एकदम सिंपल आप आप लोगों के साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ ताकि हर कोई इसको इजीली बना सके। और अभी जो ganache है वो एकदम रेडी हो गया है, तो मैं ऊपर से इस तरह से डाल दिया है। और आप लोग चाहे तो पाइपिंग बैग में डालकर इसको इस तरह अच्छी तरह से डाल सकते हो, लेकिन मैं डायरेक्टली यूज़ किया है। और साइड से मैं कुछ इस तरह से प्रेस करूँगी ताकि एकदम इक्वल हो जाए। और कितना परफेक्ट ganache बना है आप लोग देख सकते हो। और इसी तरह करके मैं पूरा केक के ऊपर मैं कवर करूँगी और उसके बाद वो रेडी हो जाएगा तो मैं फ्रीज़ में रख दूँगी सेट होने के लिए।
बहुत अच्छी तरह से मैंने पूरा साइड कवर कर लिया है। सो अभी इसको मैं फ्रीज़र में रख दूँगी सेट होने के लिए और उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। तो देखिए कितना शाइनी बना है ये ganache. तो एकदम सिंपल तरीका मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। और यहाँ पे मैंने कुछ चॉकलेट टॉपर बनाया है और उसको भी मैं ऊपर में लगाऊंगी और उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने ऊपर से कुछ इस तरह से चॉकलेट टॉपर लगाया है और एकदम सिंपल मैंने डेकोरेशन किया है और उसकी ज़्यादा इसमें डेकोरेशन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये जो moist chocolate cake है ये एकदम पूरा सा चॉकलेट ही चॉकलेट है, तो ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। और आप लोगों को कैसा लगा मेरा ये आज का वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलूंगी आप लोगों के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।